हेलो फ्रेंड्स नमस्कार्बूर्ड इवनिंग इस्पेशल गुरुजी जीएम में आपका स्वागत है फ्रेंड्स यदि आप मेरे चैनल को अभी अभी विजिट कर रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंग सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का लाव आप तक मिल सके फ्रेंड्स आए हम लोग को कुश्यन स्टार्ट करते हैं यह वीलियम वर्ष वर्थ का है इनका डेट अब बर्थ है सेवेंटी से सेवेंटी से एटीन फिप्टी तक आएए फ्रेंड्स इसका इनका बर्थ देखते हैं अप्रिल सेवेंटी साथ अप्रेल 1770 में काकर माउथ कंबर लैंड में हुआ था इनका डेथ है अप्रिल 23rd 1850 डाइड आफ लुरिशी अट दे एज अफ एट्टी एंड वाज बरीट अट ग्रास मेर चेट्जी यार्ड नेक्ट कोशन फादर इनके पिता जी का नाम जान वर्ष वर्थ ये एट और नी एट ला थे नेक्ट कोशन इनके माता का नाम एनी कुक्शन था अगे एट अगे एट वर्ष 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 किसकुछ फैक्स है फ्रस्ट है वर्ष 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 वाज दे सेकेंड आप दे फाइव चिल्रें वर्ष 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 पास बच्चों में दूसरी नंबर पे थे नेक्ट कोशन इस वर्ष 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 व to his him to a school at hogshed we sent relative sent a school hogshed day next question in 1787 he joined A. S. T. Johns College at the University of Cambridge next question Wordsworth's teacher William Tyler inspired him to compose poem Wordsworth apne teacher William Tyler's inspired hue next question William Wordsworth was never serious about his formal studies apne study koe lekar ke kabhi serious nahi thay next question his love affair with Mary his tweet was very short one he wrote more than 500 sonnet he wrote more than 500 sonnet next question he knew many language like Greek Latin Italian French and Spanish when language he wrote Spanish language ke baare me next question Michael Bupi was his first teacher in politics politics ke pahle teacher thay Michael Bupi next question according to wordsworth versus cancer poetry is spontaneous overflow of powerful feeling and it takes its origin from emotions recollected in tranquility next question he was he also defined poetry as the breath and finer spirit of all knowledge it is the impassioned expression which is which is in the contents of all science next question next question what was planned to make the prelude and the excursion part of his long poem unki prelude or excursion long poem thi the recluse the recluse will treat of nature men and society the home of art grass mere was to be the first book of recluse unki pahle book recluse thi but it was not published till 1888 1888 लेकिन पबलीश नहीं हो साइकिई The excursion आई फिरंच वर्स वर्स के ये वर्क है इनकी शानत के शिरीज है पहला है The river impedance शानत next है दे एक्सक्लियास्टिकल शानेट्स शानेट्स डेडिकेटेट टु लिबर्टी मिस्सेलेनियस शानेट्स यह इनकी पॉपुलर पोयम है दे एक्सकर्शन दे प्रिल्यूड आफ ग्रोथ आफ पोईट्स माइंड तु मिल्टन अपन वत्मेंस्टर अभे तर रेंबो वे रहे इन दुट मुट विड़ रहे प्या दू प्यांनन दू। अभुड पूद्स टू टू दूक। त दूबदो लुशी ग्रे स्थामें ली यह इर्ली स्थां श्रिंट लीइव प्रेंस रफ पैसन। लुषी पोयम्स नेस्ट इलेजियक स्टन्जाज पिक्टर पिल कसल वाइड़ दे वागनर आरो रिवाजित दे शेलर्स मुदर गुदी बलेग गुदी बलेग रुटेज देस्ट्रिप्टिव एक्सकेश एन एवनिंग वाग इफ्यूजन अन देथ आफ जेम्स हाग शी ड्वेल्ट अमंग अंट्रॉडन वेज थ्री यर्स शी ग्रिव लाडो मिया नेरेटी पोयम है इनकी दाइयन है संग अथ फिस्ट आफ ब्रॉहम काशल अफ्लिक्शन अफ मार्गरेट डिसुलूशन अन इंडिपंदेंस लीच गैद्र है दाब्रदर गिल्ट अन शारो पीटर बेल फौंटेन पूर सूशन रूथ इनकी रूथ इनकी रूथ इनकी रूथ इनकी रूथ सुआए परिफेस बलेड रूथ तू द्यूटी, दे एडियेट बॉइ, माइकेल, दे बॉर्डरर्स, अ ट्रेजडी डामा है इनकी, प्रेफेस टू दे लिरिकल बैलेड, एक रिटिशीज्म है, यह नेक्स्ट पोएट है, जान किट्स, इनका डेट अब बर्थ 1795, डेथ 1821 में है, हुई है, बर्थ इनका, 31st अक्टूबर 1795, डेथ 23rd अप्रील 1821, सम फैक्स कुछ है, इनके फर्स्ट, किट्स वाज दे सन आफ अल, लिवरी, स्टेबल कीपर, स्टेबल कीपर, इन फिंस बरी पेविमेंट, 1795 किट्स, इनका अल, बर्माइटर स्टेबली वेरी, वेनका सूच कैस। अल, इनका। औ लिवरी, प्रूह मुंति, वेmus, इनका य क्ट्स, इनकाप्रेंट्पनर इजल, इ Isनकाह, नेक्स है चर्ल्स कॉर्डन क्लर्प थे सन अफ इस तुटर आरॉट इस लिटरी तलेंट नेक्स्पीर किस अल्सो नेव इसमाल लाटिन अद्लेस ग्रेप नेक्स्ट है इनकी बहुत इंपॉर्टेंट है यह इसमाल लैटिन एंड लेस ग्रीक एकिट्स के किट्स को जाना जाता है जो सेक्स्पीयर ने कहा था इनको नेक्स्ट है इस अर्लिएस टेमपेश्ट आट वर्स इस दे इंटिमेशन आफ इस्पेंसर 1813 में हुआ नेक्स्ट ही रोट 61 इनकी 61 सने से वर्स वर्स की 500 सने नेक्स्ट कॉर्णी स्पेंसर उच्ट इछ एंड दे।्ट इंटिमी वेग विडिवेची पी करेंडियर जेग्स इंटिमकी बिदेटियर झाटड दे उटिट्ट से स्टेचर्ट नेक्स्ट दा मेन काज आफ इज डेट वाज कंजियूंशन इनका इनकी मृत्तियू कंजियूंशन के कारण हुई थी वार्क्स आफ किड्स किड्स के वार्क हैं पोयम्स 1817 में लिखी गई इंडाइमियन 1818 में लाम्या आइसावेला दा एव आफ एस्टी एगनेस एंड आदर पोयम्स 1820 में लिखी गई हाइपेरियन है और इनका ओड्स है पापुलर सानेट है और फर्स्ट लुकिंग इन्टु चैपमन सोमर वेन आई हैब फियर्स दाट आई मेंग सीज टू बी ब्राइट स्टार में ओड है इनकी तू फैंसी तू शाय की तू मिलांकली तू आर्टमन तू इंडुलेंस और यह है आन अग्रेशियन और टू आ नाइट इंगल फ्रेंट से यह देखें चाल्स लैम इनका डटमन तू प्लीज मेरे चैनल को लाइक अंग सब्सक्राइब आवा से कर लें अग्रेंट से यह देखें चाल्स लैम इनका डेट अब बर्थ 1775 है डेथ है 1834 इनका बर्थ है 10 फेबरेरी 1775 इन क्राउन आफिस रो दे टेंपल लंदन डेथ इनकी हुई है 27 देसंबर 1834 में कि अरे शिवेल्स ड्यू टू स्लाइट फाल विच काजड इस रेथ फादर के नाम इनका जान मॉदर का नाम एलिजाबेट लैंब इनके कुछ फैक्ट्स हैं इनके बारे में लैंब्स एल्डर ब्रदर जान वाज इसकालर एट क्रिश्ट हास्पिटल लैंब जो है सबसे बड़े जान के सबसे बड़े पुत्र थे जो क्रिश्ट हास्पिटल में इनकी पढ़ाई हुई नेक्स्ट अड़ एज आफ सेवें साथ वर्ज के वस्था में लैंब वसेंट टो क्रिश्ट हास्पिटल लैंब को स्क्रिश्ट हास्पिटल में यह लुक्ष्ट ही वास अफ्यलो पीवबल्स़स आफ sticking क Introdu zum नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् साइमन्स थी नेक्स्ट है ही अडाप्टेड लेटिल गर्ल नेम्ड इमा इसोला उन्होंने छोटी लड़की को अडाप्ट किया था जिसका नाम इमा या इसोला था नेक्स्ट देथ आफ कालरीज इन 1834 अफेक्टेड हीम कालरीज की मित्यु अट्रस चांतिस में हुई जो कि उनके वह प्रभावित थे उनसे नेक्स्ट लिविंग इसकूल इसको छोड़ दिये ही फाउंड इंप्लाइमेंट इन दसाउसी हाउस पहली साउसी हाउस में इंप्लाइ करने लगे नेक्स्ट कॉस्टन ही यूज तो पास इज हॉलिड़े अर्ट बलेक्स वेर हर्ट फोर्ट शायर वेर इस मतर्नल ग्रंडमधर मिस्ट फाल्ड वाउस्ट कीपर तो दे फैमली अफ्ट प्लमबर्श आपे कीपड़ ईयू। नेक्ष्ट कॉस्टन ही तो लग विगे अन्ना सामसी बते अन्ना सामस्ट बते शी अच्ट पावन रेंड्ड़ कर नेंब ऐरंड़ मि नेक्स्ट है ली सारी फ्रेंट्स है ही सिस्टर किल्ड हीज मदर उनकी मां उनकी बहन अपनी मां को एंड उंडेड हर फादर अपनी अपनी मां को मार्दी उनके पिता जी उससे गायल हो गए थे आहत हो गए नेक्स्ट ली ग्रीस अंड ली लोयर्ड वर इस फेथफुल फ्रेंड्स ली ग्रेस उनके अच्छे मित्र थे अच्छे बस्तार थे इंड ने वच्छे लिए खुटता ली सीच़ फिंड सांड सांडेड या Hm प्रियव 10 कि अचकृ頭 a poem on Hester Seve, Quaker girl whom he met occasionally in his work at Penton Villa. Next, in 1820, Lamb began to write for London magazine under the name of Elia. 1820 में Lamb, London magazine में काम लिखना शुरू किया, जिसका नाम इलिया रखा गया. सम इंपर्टेंट एससे है, जो ड्रीम चिल्डरेन और रिवरी है. 2. 3. 5. 10. 11. 12. 12. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 19. 19. 20. 22. आफ्तित्स, पोपलर फुलज़िस, तड़त अत्स इंपथ, इंन्हें कह लता स्थ, विञंधति निछ्टनंग।, अजदरे क्वाले की स्थ, जाफ्तित अध्तिती अक्रफिंध लिद्टन वैंधिर्स्टेंग।, जञ्टन्ग्सकिन अप्तितंग्ष Сबीर्फित्ग The New Year's Eve, Newspaper, 35 years ago, the sun and the brook, by rivers and streams, the praise of chimney sweepers, a dissertation upon roast pig, Blake's moor in H. Sire, Next, The Child Angel, Old China, Two Races of Men, Mrs. Battles, Opinions on Wist, The Decay of Beggars in the Metropolis. प्रेंट्स, यदि आप मेरे चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कर लें, आईए देखते हैं, परसी बसी सेले, शेले, फ्रेंट्स, इनकी स्पेलिंग भी आ सकती है, देखें, P-E-R-C-Y, बीशी की स्पेलिंग होगी, B-Y-W-S-H-E, शेले, S-C-H-E-W-L-E-Y, फ्रेंट्स, इनका बर्डे है, 1792, और डेथ 1822 में हुई है, फिर से देख लेते हैं, इनका बर्डे, फॉर्थ आगश्ट, 1792, आइट्फिल्ड प्लेस, नियर होर्सम, इन ससेक्स में हुआ, डेथ इनका, 8 जुलाई, 1822 में हुआ, कुछ इंपर्टन फैक्स हैं, इनके बारे में, फर्स्ट है, सेले वाज दे इल्डेश शन आप तीमोथी एंड एलिजावेत, सेले सबसे बड़े पूत्रस तीमोथी और एलिजावेत के थे, ही वाज एजुकेटेड अट इटन, वे इटन में पड़े, वेर ही वाज नोन अज मैट सेले, जहां हुए मैट सेले के नाम से जाने जाते थे, नेक्स्ट, ही वाज एक्सपेल्ड फ्राम दे इनवर्सिटी इन एटीन हंडेड एलेवन फार राइटिंग पंप्लेट दे नेसेश्टी आफ एथेईज्म उन्हें निकाल दिया गया अठरा सग्यारे में एक इनवर्सिटी से एक पंप्लेट थी जिसका नाम दर एवेश्ट ब्रूक उन्होंने हारियेट वेश्ट ब्रूक से साधी की सी कमिटेड सुसाइड इन एटीन हंडेड सिस्टी जिसने अट्रों सोल में सुषाइड कर लिया आफ्टर देथ आफ हैरियेट की मिटेड के बाद सेले पाजड सम टाइम्स विद लेहंट सेले कुछ समय लेहंट के साथ गुजारे अट हैंट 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 इस्टीड एट एंड अन दिसम्बर 1616 1816 मैरीड मैरी गडवीन दाथर अफ गडवीन मैरीड मैरी गडवीन से उन्होंने 1816 में साधी कर ली जो गडवीन की पुत्री थी नेक्स्ट सेले वाज ड्रोंड वाइल सेलिंग इन आब बोर्ट आफ दे इटेलियन कास्ट एक्रास तब बे आप इस पाजिया दे नेम आप दे बोर्ट वाज एरियल उनके नाव का एरियल नाम था और उन्होंने इस पाजिया नदी में जो है डूब कर अपने मर गए इटेलियन कास्ट में सेले के कुछ वर्क है यह क्वीन माब है जो एटीन हंडेट थार्टिन में लिखी गई अलास्टर है एटीन हंडेट शेक्स्टिन में लिखी गई अनबाउंड अलीरिकल ड्रामा एतीन हंडेट एटीन में से ट्वंटी में तक अफ डिफेंस आप पोर्ट्री एटीन हंडेट ट्वंटी फस्ट जो प्रोज है हेलास एतिन हंडेट ट्वंटी स्ट में पब्लीश्ट हुई The Triumph of Life of Figment 1820, मैं लिखी गई इंपर्टन लिरिक आफ शेले, लिरिक है शेले की, The Cloud to Skylark, Oat to the West Wind, To Night the Sensitive Plant, Next Stanza written in Disduction near Naples, Hymn to Intellectual Beauty, आप मेरे चैनल को अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं कियें, तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब हवाशी कर लें, ताकि मेरे और भी वीडियो का लाव आप तक मिल सके, फ्रेंट से ये देखे, Charles Dickens इनके बारे में देखते हैं, इनका बर्थ है 1812, डेथ है 1817, आए डीटेल देखते हैं इनका, बर्थ 7th February 1812, अट लैंड पोर्ट इन हैंप साहर, डेथ हिनकी 8th June 1870, फादर का नाम जान डीकेंस था, अ क्लर्क इन नेवी पे आफिस, नेवी पे आफिस में वो खलर के रूप में थे, सम फैक्स अबाउट डीकेंस वो डीकेंस के कुछ बारे में, फैक्स हैं, इसका, फर्स्ट डीकेंस स्टार्ट इस केरियर इन राइटिंग इन 1833, 1833 से इनका डीकेंस का करियर शुरू हुआ, नेश्ट है, इन 1837, ही मैरीड मिस कैथरीन होगार्थ, 1837 में उन्होंने मिस कैथरीन होगार्थ से साधी किया, नेश्ट ही वाज अपॉइंटेट तचीफ एडिटर आफ दे डेली नियूज, बट लेफ्ट इट इन थ्री विक्स, यह जो है अपॉइंट किया गया, चीफ एडिटर के रूप में जो डेली नियूज, लेकिन वे तीन सब्ता में वहां से चले गया, नेश्ट है, लेटर ही वाज अपॉइंटेट एडिटर आफ हाउस होल्ड वर्क्स, हाउस होल्ड वर्क के लिए बाद में उन्हें एडिटेट के रूप में अपॉइंट किया गया, वर्क्स हैं डिकेंस के, नवल्ड आफ डिकेंस, इसके सिज बाइ बोज, पिक्विक पेपर, ओलिवर ट्विस्ट, निकोलस निकली, निकल भाई, दो ओल्ड क्यूरियर सिटी शॉप, बरनभी, रिड अमेरिकन नोट्स, अटेल आफ टू सिटीज, एक्रिस्मस करोल, मार्टन सुझल्वेट, बम्बे अोन बेक हैंस, बलीकहस, हार kणि डेट एक्थेंस। भेटिस्टाइ बएविक पारफफिल्द, लट इंडॉरिद, लिट्टिन दूरीट, अधुपित अधूरूरूड कोई, अध।िएंडॉरू, लधूरूरूण, झा कि दे बैटिल आफ लाइफ दा हांटेड मैं एंड घोष्ट बारगें कि अब फ्रेंड से दिया आप मेरे चैनल को अभी तक लाइक हैं सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक हैं सब्सक्राइब अबस कर लें आएगे हम लोग देखते हैं मैथू आर्नो दिसंबर 24 24 दिसंबर 1822 में लेल हम इन दे वैली आफ थैम्स में हुई थी इनकी इनका जन डेथ है अप्रील 15 15 अप्रेल सन 1888 में ही डाइड आफ हर्ट फेल्योर वाइल रनिंग टू कैस्ट दे ट्रेमे से ट्रेमे कार इनका हर्ट अटेक्स इनकी मृत्ती हो गई 1888 में 15 अप्रिल 1888 में ही वाज बरीड इन दे चर्च यार्ड अट लेलेहम उन्हें दफना दिया गया लेलेहम चर्च यार्ड में अगे फादर का नाम डाक्टर थामस अर्नोल्ड हेड मास्टर आफ रगभी चैपल रगभी चैपल स्कूल में हेड मास्टर के रूप में थे मदर का नाम मैरी पेन्रोज था नेक्स्ट कोश्च यह समफ फैक्ट्स उनके अर्नोल के बारे में हैं फर्स्ट है आर्नोल्ड विजिटेड स्विच्जर लेंड इन एटीन हंड़ेट फर्टी एट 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 फेन लव विद फ्रेंच गर्ल मार्गुरेट आर्नोल्ड स्विच्जर लेंड 1848 में गये जिस जिनको प्रेम हो गया फ्रेंच लड़की से जिसका नाम मार्गुरेट था नेक्स्ट कोश्टन इन 1847 ही बीकेम प्राइवेट सेकेटरी टू लार्ड लेंड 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 ओन नेक्स्ट इन जून 1851 ही मैरीड फ्रांस लूसी विंक्ट मैन अठरस अब जून अठरस क्यावन में उन्होंने फ्रांस लूसी विंक्ट मैं से साधी कर ली वर्क्स आफ मैथ्व आर्नोल्ड आर्नोल्ड के वर्क्स हैं दे स्ट्रेड रिवलर एंड अधर पोएम्स जो 1849 में लिखी गई इंपेडोकल आट एटना एंड अधर पोएम्स यह 1852 में है शोहराव अंडूस्तम 1853 में पोएम्स आट न्यू एडिशन 1853 में मेरोप आर ट्रेजडी 1858 में आंड ट्रांसलेटिंग होमर 1861 में एसे इन कितिसीजम 1865 तुस 1888 में दे स्टेडी आफ सेल्टिक लिटरेचर 1867 में कल्चर और अनर्ची 1869 में सेंट पाल अन प्रोटेटिज्म प्रोटेंटिज्म 1870 में फ्रेंशिप्स गार्लेंड 1871 में लिटरेचर और डाग्मा 1873 में गार्ड और बाइबल 1875 में लास्ट एसे अन चर्च और डिलीजन 1877 में इसकोर्स इन अमेरिका 1885 में सिविलियाइजेशन इन दे यूनाइटेड इस्टेट्स 1888 में सम पापुलर पोएम्स फ्राम दे पेन आफ आर्नोल अनलोन की कलम से हुए कुछ उनकी पोएम्स हैं डावर बीच रगभी चैपल दे स्कालर जीप्सी थारेश इस दफर शेकन मेरमम स्टांजा फ्राम दे ग्रेंड ग्रेंड चार्ट्री ट्यूज नेक्ष्ट है और साउथर नाइट शुट्जे लेंड रिक्विस्ट कार कैट ओवर्मन सेक्सपियर फ्रेंड से मैं थ्वार नोले सेक्सपियर लिखा है और वर्सवर्थ ने आन सेक्सपियर दफ फ्यूचर केंशिंगतन गार्डन फिलोमेला हुमन लाइफ कैलिकल संग मरल्टी जुट्स ग्रेंड टिस्ट्रम और इजुल्ट अलरिक अत्रूम क्रॉम्वेल दे टेरेस अट बर्ने तु मार्गरेट फैड़ेट लिफ्स मेमोरियल वर्सेस बाल्डर डेड़ यह माइसरी है नस फ्रेंड से आप मेरे चैनल को अभी तक लाइक अंग सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक अंग सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का लाव आप तक मिल सके फ्रेंड्स से यह देखे आल्फ्रेड लाल ट्रेनीशन इनके विशे में हम लोग पढ़ते हैं एटीन हंडेड नाइन से एटीन हंडेड नाइन्टीट इनका बर्थ है शिक्स आफ अगस्त एटीन हंड नाइन दा फोर्थ चाइल इन दे फेमली आफ ड्वल्व बारा बच्चों में चौथे नंबर बच्चे थे अपने फेमली में एटेथ हिन की हुई 6th October 1892 at Aldoarth, beside him a volume of Shakespeare opened the doors in Cymbeline father George Clayton who had some skill in music painting and Artic टेक्चर mother का नाम Elisabeth an intelligent pious and dutiful lady इनके कुछ important facts है फर्स्ट फ्रेडरिक और चार्ल्स वू वर टेनीशन्स ब्रदर फ्रेडिक और चार्ल्स उनके भाई थे वर आलसो पोएट्स जो वह भी पोएट्स थे इन 1826 पोएम्स of two brothers appeared this collection also had some poems of the third brother Tennyson In 1829, he won the chancellor's medal for his blank verse poem Timbuktu. In 1830, his first volume poem's chiefly lyrical was published. आर्थर हेलम वाज इस फ्रेंड उनके फ्रेंड आर्थर हेलम थे। इस फ्रेंड आल्सो लब्डे टेनीशन शिस्टर इमली टेनीशन की शिस्ट बहन उनके मेत्र से प्रेंड करती थी बट ही डाइड लेकिन वह मर गये। His death inspired him to write poem उन्होंने उनके death से inspired होकर के यह poem लिखी which were included in in memoriam जिसका नाम in memoriam है. नेक्स्ट टेनीशन फेल लव विद रोज टेनीशन रोज से प्रेंड करते थे बैरिंग बट दिस लव एंडेड इन फेल्योर एड हर फादर देड नाट विश्ट तूर गेट हर डाटर मैरी तो अ पूर मैन लाइक टेनीशन वार्क्स ने टेनीशन के poems safely lyrical 1830 में लिखी गए, poems 1832 में, the princess 1847 में, in memoriam 1850, ode on the death of the duke of Wellington 1852 में the charge of the light brigade 1854 में, maad and other poems 1850 में, the first four idols of the king 1859 में, the idols of the hearth 1864 में, Enos Arden 1864 में, appeared in the idols of the hearth Tiresias and other poems 1885 में, Loxley Hall 1886 में, the idol of the king 1889 में, complete edition, this book has 12 poems linked together through king arthur next the coming of arthur second Gareth and Lee Linton Lynette the marriage of Geraint Geraint and Enid Balene and Balan Marilina and Viviana Vivian Lancelot and Elaine the Holy Grail Pileas Pileas and Eter the last Tournament Ginary the passing of arthur the death of on one Akbar's dream and other poems 1892 में, published past mostly मरने के बाद यह published हुई थी इनकी ड्रामा है The Falcon 1879 में लिखी गई The Cup 1881 में Queen Mary 1875 में Harold 1876 में Beckett 1884 में Friends वीडियो शमाप्त होता है Friends अभी तक आप मेरे चैनल को लाइक & सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक & सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का लाव आप तक मिल सके Friends कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए Good evening तक के बेंगे